Guys, I welcome to all of you in this video. So guys, इस वीडियो में एक इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी के लिए, जो jkssb एग्ज़ाम्स के एस्पायरेंट्स हैं उन सभी के लिए एक अपडेट है। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट से आर्डर आ चुका है। दोस्तों, मैंने ये चीज़ आपको पहले भी बताई थी कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, एक ट्वीट में मैंने आपको बताया था कि जो केस था, यानी कि जो डबल बेंच के पास केस किया था सुप्रीम कोर्ट में, वो फिर से सिंगल बेंच को दे दिया गया, यानी कि जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट को ही वो दे दिया गया कि इस पे वो काम करे और एक अच्छा सा एक फैसला लें। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, सुप्रीम कोर्ट से आर्डर ये आया है कि जो ये कहानी थी पूरी जो सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंची थी aptech को लेके, ये अब फिर से आपकी हाई कोर्ट के पास आई है। और हाई कोर्ट का जो उन्होंने बोला कि एक अच्छा डिसीजन आएगा जो कि एक सिंगल बेंच पे। तो दोस्तों, ये जो टाइम पीरियड की इन्होंने बात की है कि फोर मंथ के अंदर अंदर इनका डिसीजन आना चाहिए, यानी कि फोर मंथ के अंदर अंदर इनका डिसीजन आएगा कि क्या अब आगे का इनका आ, क्या होगा, aptech का ये करेंगे क्या। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इसमें आपका अगर आपके दिमाग में चल रहा हो कि एग्ज़ाम आपके थोड़े डिले होंगे, तो ऐसा अभी तक कोई भी आ, दिमाग में कोई आइडिया नहीं आ रहा है कि हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं। देखो, ये बात की बात बात है कि चार मंथ पहले की बात है कि आगे क्या होगा ये नहीं पता, तो हो सकता है एग्ज़ाम आपके हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, बट आपको प्रिपेयर करना चाहिए। बच्चे बोल रहे हैं कि बी एल डब्ल्यू का एग्ज़ाम कब तक होगा। मैं आपको दोस्तों बता दूं कि बी एल डब्ल्यू का एग्ज़ाम को आप अप्रैल के एंडिंग तक ही लेके चलो और फर्स्ट वीक ऑफ मई तक ही लेके चलो, जब तक कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आता है, ठीक है। तो दोस्तों, ये एग्ज़ाम अपने जो टाइम पे उन्होंने टेंटेटिव कैलेंडर दिया था उस पर सेट किए गए थे, तो आप उन्हीं को लेके चलो। आप इन चक्करों में मत पड़ो कि एग्ज़ाम होगा नहीं होगा। तो ये चार मंथ के बाद, अब बात की बात नहीं करूँगा, यानी कि फोर मंथ के ड्यूरेशन में ये जो हाई कोर्ट की डायरेक्शंस हैं वो आ सकती हैं aptech के लिए, jkssb के लिए। अब वो क्या होंगी वो उसी टाइम पे पता चलेंगी। ये एक पूरा आर्डर है, यहाँ पे मेरे पास पूरा तो नहीं है, इतना सही है फ़िलहाल के लिए, पर इसमें जो चीज़ मुझे पता चली कि ये फोर मंथ के अंदर इन्होंने बात की कि हाई कोर्ट को ये डायरेक्शन देनी पड़ेगी एस्पायरेंट्स को, यानी कि पूरी जजमेंट जो उनको निकालनी पड़ेगी। तो क्योंकि आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट के तहत आर्डर किया था, उन्होंने फिर से ये आ, सिंगल बेंच को दिया हाई कोर्ट में। अब इस हाई कोर्ट पे से वह काम करेगा और फोर मंथ के अंदर अंदर उनको ये चीज़ जजमेंट बच्चों को देनी पड़ेगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही रखेंगे दोस्तों। आप अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते रहिए और अगर आपको इसी तरह की इंपॉर्टेंट अपडेट चाहिए, जॉब से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट होगी, हम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे टाइम टू टाइम। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, नोटिफिकेशन वाले को ऑल पे क्लिक ज़रूर रख लेना, ताकि जब भी कोई न्यू अपडेट आए तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले रिसीव हो जाए। सो इस वीडियो को हम यहीं पे क्लोज़ करेंगे दोस्तों। और हमारा एक नया चैनल भी है JK practice academy, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, उस पर भी आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलती रहती हैं। So bye bye, take care guys, इस वीडियो में बस इतना ही रखेंगे।